तो दोस्तों हम अपने PayPal या फिर PayPal account की kyc कैसे कर सकते हैं इसके बारे में डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा। अगर आपको भी अपने अकाउंट यानी PayPal या फिर PayPal account की kyc करनी है तो मेरे साथ वो आप बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. दोस्तों kyc करने के लिए तो मैं आपको अपने पीसी की स्क्रीन पर लेकर चलूंगा, वहां पर डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आप सबके लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि PayPal एक ऐसा स्रोत हमारे लिए जिसके द्वारा हम इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, यानी पेमेंट इंटरनेशनल लेवल पे भेज सकते हैं और पेमेंट ले भी सकते हैं। लेकिन इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करने के लिए सबसे पहले हमें अपने PayPal account को है वेरीफाई करना पड़ता है और वेरीफाई करने के लिए हमें अपने अकाउंट की kyc करनी पड़ती है और kyc करने के लिए हमें पैन कार्ड की जरूरत पड़ती है, क्योंकि kyc है वो केवल पैन कार्ड के द्वारा बनती है। इसलिए जब भी आप अपने अकाउंट की kyc करने जा रहे हो तो अकाउंट जिस नाम से है, अपना जो PayPal account है जिस व्यक्ति या जिस पर्सन के नाम से है उसी नाम से पैन कार्ड है वो भी होना जरूरी है। अगर मान लीजिए अकाउंट किसी दूसरे पर्सन के नाम से है और पैन कार्ड आप किसी दूसरे पर्सन के नाम से लगा रहे हो तो भैया आपका वेरिफिकेशन नहीं होगा, आपकी kyc नहीं होगी। और जब आपकी kyc कंप्लीट हो जाएगी, आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा, तो आप अपने PayPal account के जरिए इंटरनेशनल लेवल पे आप पेमेंट भेज भी सकते हो और प्राप्त भी कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको पीसी की स्क्रीन पर लेकर चलता हूं कि किस तरह से अपन ऑनलाइन kyc करते हैं अपने PayPal account की।
तो दोस्तों अपने PayPal account की kyc करने के लिए सबसे पहले तो आपको PayPal की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है और यहां से आपको अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लेना है। और लॉगिन करने के बाद आपको गूगल पे जाके सर्च करना है Paypal kyc. तो देखिए आपके सामने इस तरह की एक वेबसाइट आ जाएगी जो कि PayPal की है और यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा kyc know your customer. इस वेबसाइट पर या इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ कंप्लीट kyc. तो आपको कंप्लीट kyc वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको पर्सनल जो इंफॉर्मेशन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो देखिए इस तरह से आपको स्टेप है वो दिखाई देगी। उसके बाद आपको यहाँ पे गेट स्टार्ट है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो डालनी। हालांकि हमारा जो नाम है वो पहले से ही यहाँ पे आ चुका है, क्योंकि जब हमने PayPal का अकाउंट बनाया था तो उस समय हमने हमारी इंफॉर्मेशन डाली थी। और यहाँ पे आपको अपना जो पैन कार्ड है उसके नंबर आपको यहाँ पे डाल देने। तो चलिए मैं यहाँ पे पैन नंबर वो डाल देता हूँ और उसके बाद यहाँ से आपका जो एड्रेस है आपको सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो कुछ ही सेकंड के बाद आपकी ये जो स्टेप है या इंफॉर्मेशन है वो सबमिट हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में आपको अपने यहाँ पे पर्पज कोड है वो आपको सिलेक्ट करना है। पर्पज का मतलब उद्देश्य, आपका ये जो अकाउंट है आपने किस उद्देश्य के लिए बनाया, या फिर मैं यूं कहूं कि आपका जो बिजनेस है वो कैसा है, उस बिजनेस के रिगार्डिंग आपको अपना यहाँ एक कोड है वो सिलेक्ट करना है। काफी सारे कोड यहाँ पे दिया गया है।
जो भी कोड आप पे लागू होता है उसको आप है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। मेरे केस के अंदर मैं यहाँ पे एडवर्टाइजिंग एंड मार्केट रिसर्च वाला कोड है वो सिलेक्ट कर रहा हूँ, आपके लिए अलग हो सकता है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपकी kyc की स्टेप है वो कंप्लीट हो जाती है और यहाँ पे देखिए एक मैसेज आ गया है कि will get back to you within seven business day, यानी आपको सात दिन के अंदर अंदर है आपके अकाउंट को है उनकी तरफ से या paypal की तरफ से वेरीफाई वो कर दिया जाएगा। और यहाँ पर भी दोस्तों आप गौर करके देखिएगा, यहाँ पर आपकी हर एक स्टेप है वो कंप्लीट हो गई है। पर्सनल जो इन्फॉर्मेशन है वो भी कंप्लीट हो गई है, अपना जो पर्पज कोड है वो भी कंप्लीट हो गया है और अपना बैंक है वो भी इसके साथ वो लिंक हो गया है। अब इसका जो स्टेटस है आप अपने अकाउंट के साथ वो देख सकते हैं। जैसे ये वेरीफाई हो जाएगा, गो टू अकाउंट ओवरव्यू पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप अपने अकाउंट में वापस आ जाओगे और यहाँ पे देखिए एक नोटिफिकेशन है वो भी आ चुका है, आप यहाँ पे देखोगे, या फिर आपकी जो मेल है, जो रजिस्टर्ड मेल है उस पर एक मेल भी आया होगा। चलिए मैं आपको मेल है वो दिखा देता हूँ। ये देखिए paypal की तरफ से एक मेल है वो आ चुका है और देखिए इसमें क्या लिखा है, your PayPal account has now been verified, यानी अपना जो अकाउंट है वो वेरीफाई हो चुका है। इस तरह से एक मेल है उनकी तरफ से आ जाती है। चलिए एक बार मैं आपको ये नोटिफिकेशन है वो भी दिखा देता हूं कि इस नोटिफिकेशन में क्या आया है और यहाँ पे क्या लिखा है। देखिए, your PayPal account balance is automatically withdraw to your local bank account daily. आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का एक नोटिफिकेशन आया है क्योंकि हमने फिलहाल इसका जो वेरीफाई है या उसका verification है या kyc हमने यहाँ पे कर ली है।
दोस्तों इस तरह से हम अपने paypal या फिर paypal account की kyc कर सकते हैं, शायद आप समझ गए होंगे। इसके अलावा kyc को लेके आपके और भी कोई सवाल हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। या फिर आप मुझे Instagram पे फॉलो करके वहां पर भी अपने सवाल हैं paypal को लेकर पूछ सकते हैं, वहां पर भी मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। और चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे जरूर ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।